ओडिशा में 24 साल तक सत्ता में रहने वाले बीजेडी सुप्रीमो नवीन पटनायक ने विधानसभा चुनाव में हार के बाद बुधवार को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। पटनायक ने राजभवन में राज्यपाल रघुवर दास को इस्तीफा सौंपा। इस्तीफा देने के लिए राज्यपाल के घर अकेले पहुँचे पटनायक ने पत्रकारों की तरफ़ केवल हाथ हिलाया। पटनायक ने पहली बार 5 मार्च 2000 को ओडिशा के मुख्यमंत्री की शपथ ली थी। बीजेपी ने इस बार ओडिशा पर पूरा ध्यान दिया। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने वहाँ 10 रैलियाँ की। उन्होंने भुवनेश्वर और पुरी में रोड शो भी किए। नतीजा ये निकला कि ओडिशा की एक विधानसभा सीटों में से 78 सीटें हासिल कर बीजेपी सत्ता में आ गई। बीजेडी को केवल इक्यावन सीटें ही मिली।
कोई जश्न मनाने का समय नहीं है, जिम्मेदारी निभाने का समय है। जश्न तो लोग मनाएँगे, खुशियाँ तो मनाएँगे, मगर ये बड़ी जिम्मेदारी की बात है। उड़ीसा का दिशा और दशा परिवर्तन करने के लिए जो उड़ीसा के लोग भारतीय जनता पार्टी के हाथ में शासन भार देने जा रहे हैं, ये बड़ी जिम्मेदारी है। इसको भारतीय जनता पार्टी बेखूबी निभाएगी, जिम्मेदारी से निभाएगी। उड़ीसावासी का जो, जो ऐसा अभिलाषा है उसको फिलअप करेगी।
बीजेडी को ओडिशा के तटीय और दक्षिणी गढ़ों समेत सभी इलाकों में हार का सामना करना पड़ा। नतीजे आने पर बीजेडी ने हार मान ली और 24 साल तक सत्ता में बनाए रखने के लिए ओडिशा के लोगों को शुक्रिया कहा।
ଯେ ଆପଣମାନେ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳକୁ ଗତ ଚବିଶ ବର୍ଷ ହେଲା ନିରନ୍ତର ଆମକୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରି ଆସିଛନ୍ତି ଏବଂ ସେଇ ଆଶୀର୍ବାଦ ଫଳରେ ଆମେ ଓଡ଼ିଶାର ସେବା କରି ଆସିଛୁ। ଆମେ ସମସ୍ତ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କ ପାଖରେ ଚିର ଋଣୀ, ଚିର କୃତଜ୍ଞ ଯେ ଆପଣମାନେ ଏଇ ନିର୍ବାଚନରେ ମଧ୍ୟ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳକୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରିଛନ୍ତି। ପାଖାପାଖି ଚାଳିଶ ପ୍ରତିଶତ ଭୋଟ ହାର ଆପଣ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳକୁ ଦେଇଛନ୍ତି।
ओडिशा से बीजेपी की झोली में 20 लोकसभा सीटें भी गई हैं। कांग्रेस यहाँ एक सीट ही जीती है। बीजेडी एक भी सीट नहीं हासिल कर पाई।